जिस प्रकार पपीता हमारे स्वास्थ्य के लिए लाभकारी होता है, उसी प्रकार पपीते के पत्तियों से निकाला गया रस भी हमारे लिए बहुत लाभकारी है। पपीता के पत्ते का रस अनेक प्रकार की बीमारियों में चमत्कारिक परिणाम देता है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम पपीते के पत्तियों के रस के फायदों के विषय में एक विस्तृत चर्चा करेंगे और साथ ही साथ यह भी जानेंगे कि पपीते की पत्तियों का रस कैसे निकाला जाता है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Chikitsa tatwavigyan में। दोस्तों, पपीते के पत्तों के जूस के आगे तो डॉक्टर की लाखों की दवाइयां भी फेल है, क्योंकि इसका जूस आपको कई जानलेवा बीमारियों से बचाने के काम में आता है। वैसे तो ज़्यादातर डेंगू और चिकनगुनिया के रोगियों को इसका जूस पीने की सलाह दी जाती है, लेकिन अगर आप ताउम्र स्वस्थ रहना चाहते हैं तो इसे अपनी डाइट में शामिल कर लीजिए। तो आइए जानते हैं पपीते के पत्तों का जूस पीने के फायदे। उसके पहले दोस्तों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए। दोस्तों, पपीते के पत्तों में कैंसर रोधी गुण होते हैं जो कि इम्यूनिटी को बढ़ाने में मदद करते हैं और सर्वाइकल कैंसर, ब्रेस्ट कैंसर जैसे कैंसर के सेल्स को बनने से रोकते हैं। तो दोस्तों, पपीते के पत्तों का जूस हमें इन्फेक्शन से भी बचाता है। यह शरीर की इम्यूनिटी को बढ़ाने के साथ ही पपीते के पत्तों का जूस शरीर में बैक्टीरिया की ग्रोथ रोकने में भी सहायक है। यह खून में व्हाइट ब्लड सेल्स और प्लेटलेट्स को बढ़ाने में भी मदद करता है। और डेंगू की तो यह रामबाण दवा है। डेंगू और मलेरिया से लड़ने में पपीते की पत्तियों का जूस काफ़ी लाभकारी रहता है। यह बुखार की वजह से गिरती प्लेटलेट्स को बढ़ाने और शरीर में कमजोरी को बढ़ने से रोकता है। पीरियड्स में होने वाला दर्द बहुत ही दर्दनाक होता है और ऐसे में अगर पपीते की पत्ती को इमली, नमक और एक गिलास पानी के साथ मिलाकर काढ़ा बनाया जाए और इसे ठंडा करके पिया जाए तो काफ़ी आराम मिलता है। पपीते के पत्तियों का रस आपके शरीर में होने वाली खून की कमी को भी पूरा करता है। यदि आपकी ब्लड प्लेटलेट्स कम हो रही है तो इसे पीने से ब्लड प्लेटलेट्स बढ़ जाती है। बस रोजाना इस जूस को 2 चम्मच लगभग 3 महीने तक पिएं। यदि आपके बालों में रूसी अर्थात डैंड्रफ की समस्या हो रही हो तो पपीते की पत्तियों का रस अपने बालों की जड़ों में लगाएं। कुछ देर तक उसे यूं ही लगा रहने दें और फिर उसे सामान्य पानी से धो लें।
पपीते की पत्तियों के रस में मौजूद कार्पेन नामक तत्व बालों की जड़ों से गंदगी व तेल हटा देता है और साथ ही यह एक कंडीशनर की तरह कार्य करता है, जिससे आपके बाल चमकदार व मुलायम बन जाते हैं। पपीते की पत्तियों से निकाला गया रस घावों को जल्दी भरने में मदद करता है। यदि चोट लगा हो तो पपीते की पत्तियों का रस चोटिल जगह पर लगाएं और यह ना सिर्फ घावों को भरेगा बल्कि दर्द से भी मुक्ति देगा। तो दोस्तों, आइए जानते हैं कि पपीते की पत्तियों का जूस बनाने की विधि। सबसे पहले एक बर्तन में थोड़ा सा पानी लें, उसमें ताज़ा पपीते की पत्तियां काटकर डालें। अब इसे उबलने के लिए आंच पर रख दें और इसे ढके ना। जब यह अच्छे से उबल जाए और पानी थोड़ा सा हरा दिखने लगे तो इसे आंच से उतार लो। इसको छन्नी से छान लें और एक जार में जमा कर लें। आप फ्रिज में 2 से 3 दिनों के लिए भी रख सकते हैं, किंतु ताज़ा रस ज़्यादा लाभकारी होता है। यदि रस में कुछ बुलबुले दिखाई पड़ रहे हों तो उसे उपयोग में नहीं लेना चाहिए। एक बात का जरूर खास ख्याल रखिए कि गर्भवती महिलाओं को पपीते की पत्तियों के रस का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे गर्भपात की समस्या बढ़ जाती है। तो दोस्तों, आपको हमारे वीडियो कैसे लगे? वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक करें, शेयर करें और यदि आपके मन में कोई प्रश्न है तो उसे कमेंट द्वारा जरूर पूछें। मैं जल्द ही रिप्लाई करने की कोशिश करूंगी। धन्यवाद।